नए साल की आप सभी दर्शकों को हम grand Dharma Sanmarg परिवार की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएँ। नए साल पर बहुत सारी खुशियाँ आपको मिले।
अक्सर लोग एक दूसरे से शिकायत करते हैं कि अच्छी खासी कमाई के बावजूद घर में पैसा ही नहीं टिकता। पैसा जैसे एक हाथ से आता है, वैसे ही दूसरे हाथ से चला भी जाता है। अब धन की कमी हमेशा ही घर में रहती है। महीना का अंत होने के पहले ही धन समाप्त। अब ये शिकायत सिर्फ आपकी नहीं है, हर किसी की है। आखिर ये टेंशन इतना क्यों है? अब आप अपने तमाम परेशानियों को भूलकर एक छोटा सा प्रयोग करें तो आपको इसका लाभ जरूर होगा और आपको ये जो पैसों की तंगी है उससे छुटकारा भी मिल जाएगा। तो आइए जानते हैं आखिर करेंगे क्या। देखिए, कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहले आप जानिए कि धन कब नहीं बच पाता। कुंडली में बुध अगर कमजोर हो जाए तो धन बचने में परेशानी होती है, आपका दिमाग ही नहीं काम करता ठीक से। और अगर शुक्र ज़्यादा प्रधान हो जाए तो फिर धन नहीं बचेगा, तमाम शौक सुकून के साधन पर समाप्त हो जाएंगे पैसे। अगर छठे भाव के स्वामी के खराब होने पर भी चूंकि यहाँ पर धन नहीं बचता और घर में सही स्थान पर अगर धन नहीं रखते हैं तो भी धन नहीं बचता। अगर आप गलत रूप से बिना किसी सलाह के पन्ना पुखराज पहन लें तो भी बुद्धि भ्रमित होकर धन समाप्त हो जाता है। लेकिन धन बचत के लिए क्या करें, आइए हम जानते हैं। लेकिन एक और बात जान लें, अगर आपकी कुंडली में बुध या बृहस्पति मजबूत है तो आपके पास खूब पैसे टिकते हैं। शनिदेव का धन भाव के निकट होने पर भी धन रहता है और कुंडली में पृथ्वी तत्व की प्रधानता होने पर भी धन खूब रहता है। अगर घर के रसोई को, अपने तिजोरी को अच्छे से रखें तो भी धन बचेगा और नियमित रूप से धन का कुछ अंश दान जरूर करें। क्या करेंगे धन बचे? एक तो अपने किचन को हमेशा साफ रखें। उत्तर पूरब की ओर वाली अलमारी में धन रखिए। पीले कपड़े में हल्दी बांधकर किचन में रख दे दो गांठ तो भी धन बचेगा। और शनिवार के दिन निर्धनों में सिक्कों का दान करें। लेकिन ये तो सिंपल उपाय है, लेकिन आज हमने टॉपिक रखा है कि आखिर आप दस रुपये के नोट में क्या लपेट के रखें कि धन आसानी से बचने लगे। ज्योतिष शास्त्र में ऐसा कहा जाता है कि जो हल्दी, जैसे हमने कहा किचन में रख दें, तो ये तो सूखी हल्दी की गांठ रखना है, लेकिन जो कच्ची हल्दी होती है आपको मार्केट में मिल जाएगा। कच्ची हल्दी को आप खरीद कर ले आइए एक गांठ। अब उसका आप गोल गोल स्लाइस या फिर स्क्वायर स्लाइस, स्क्वायर में दो टुकड़ा ले लें। याद रखिए दो टुकड़ा लेना है। अब दस रुपये के नोट पर रख कर उसको फोल्ड कर दें, थोड़ा सा मोड़ना नहीं है, फोल्ड कीजिए अच्छे से। और इसको लाल धागे, मौली धागा के सहारे लपेट कर अपने धन के स्थान पर रहने दें। और आप देखिएगा धन की बरकत होने लगता है। इससे क्या होगा ना, बृहस्पति, मंगल, शुक्र और बुध सब
बेहतर भी होगा। और इस नए साल के दिन ये प्रयोग कर लें तो जीवन में मंगल ही मंगल होगा। धन्यवाद।